Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class one English Arihant workbook unit two का chapter one after a bath. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। after a bath ये एक पोएम है, तो आपने इसे पढ़ा होगा। तो इसमें कुछ आज workbook बना रहे हैं, तो आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। टेक्स्ट बेस्ड क्वेश्चंस। अब देखिए इसमें टेक्स्ट बेस्ड क्वेश्चन दिया गया है, जैसे है यहाँ पे state T for true and F for false statement, यानी कि आपको ट्रू के लिए टी का यूज़ करना है, फॉल्स के लिए एफ का यूज़ करना है। The child in the poem wipes before he takes a bath. तो देखिए ये जो पोएम है, पोएम में जो चाइल्ड रहता है तो वो बाथ से पहले ही अपने बॉडी को वो पोंछता है, वाइप कर वाइप करता है। क्या ऐसा होता है? तो नहीं। तो ये क्या हो जाएगा? फॉल्स हो जाएगा। ठीक है, एफ का यूज़ करेंगे क्योंकि वो नहाने के बाद ही पोंछता है। ठीक है, the child has a shiny nose. Child जो रहता है क्या उसका शाइनी नोज होता है? तो true. A dog takes more time to dry. तो देखिए एक जो डॉग होता है तो वो क्या ज़्यादा टाइम लेता है ड्राई होने के लिए? तो फॉल्स, क्योंकि जो एक डॉग होता है वो बहुत ही जल्दी ड्राई हो जाता है। ठीक है, the child wishes to be a dog. जो चाइल्ड है उसका विश क्या होता है कि वो एक डॉग बने, तो ट्रू। ठीक है, तो ये सारा इसी तरह से आपको बनाना है। इसके बाद है fill in the blanks from the box given below. अब देखिए आपको इसे फिल करना है, जो बॉक्स में दिया गया है आप इसका हेल्प ले सकते हैं। हैंड्स टू वाइप, क्या हो जाएगा इसमें? वाइप। ठीक है, उसके बाद है and fingers and toes. Third में होगा and two wet legs and a shiny nose. ठीक है, इस तरह से आपको फिल कर देना है। उसके बाद है टिक द करेक्ट ऑप्शन, आपको करेक्ट ऑप्शन में टिक करना है। The boy tries to wipe himself till he is, क्या हो जाएगा? वेट होगा, सैड होगा, हैप्पी होगा, ड्राई होगा। तो क्या हो जाएगा? ड्राई होगा। ठीक है, इसमें ड्राई लिख देंगे यहाँ पे और इसमें टिक लगा देंगे। ठीक है, यानी कि जो बॉय रहता है ना वो क्या करता है, ट्राई कर, करता है कि वो खुद ही अपने आप को वो ड्राई कर सके। ठीक है, इसके बाद है कि what do you use to dry yourself after a bath. ठीक है, तो आप क्या चीज़ का यूज़ करते हैं जब आप बाथ जब आप करते हैं नहाने के बाद आप जो पोंछते हैं अपने आप को, तो उसमें क्या चीज़ का यूज़ करते हैं ड्राई करने के लिए? सोप का, क्रीम का, या टूथपेस्ट का, या टॉवेल का। तो टॉवेल का यूज़ करते हैं। ठीक है, तो इसमें टिक लगाएंगे।
ठीक है, इसके बाद है a dog takes less time to, क्या हो जाएगा? क्राई, ड्राई, फ्राई या बाय। क्या होगा? ड्राई। तो ड्राई में टिक लगाएंगे। क्या एक डॉग जो होता है ना वो बहुत ही कम समय लेता है ड्राई होने के लिए। ठीक है, उसके बाद है on the basis of the poem give answers to the following questions. ठीक है, अब देखिए आपको पोएम के बेसिस पे क्या करना है, जो क्वेश्चन है उसका आंसर देना है। How many lakes have been mentioned in the poem. अब देखिए इसमें जो है ना, इस पोएम में कितने लेक्स को मेंशन किया गया है, थ्री या टू? तो टू। ठीक है, can you bath yourself, yes या नो? क्या आप खुद नहा सकते हैं? तो यस। ठीक है, उसके बाद है कि which body part is use to wipe in the poem, toes या हैंड? कौन से बॉडी पार्ट को यहाँ पे जो है ना वाइप करने के लिए यूज़, मतलब वाइप के लिए यूज़ किया गया है। ठीक है, तो देखिए हैंड्स का यूज़ किया गया है, इसमें हैंड्स लिख देंगे। उसके बाद है language based questions, circle the words which are spelled correctly. अब देखिए यहाँ पे क्या करना है, आपको सर्कल करना है। अब इसमें से कौन सा वर्ड करेक्ट है, सही है, उसमें सर्कल करना है। तो देखिए यहाँ पे ट्राई लिखा गया है, T R I T R Y T R R Y. ठीक है, अब इन तीनों में कौन सा करेक्ट है, ये बीच वाला टी आर वाई। ठीक है, इसमें सर्कल कर देना है। उसी तरह से यहाँ पे है वाइप, तो ये वाइप सही है, डब्ल्यू आई पी ई, इसमें सर्कल करेंगे। फिंगर में देखिए F I N G E R S, fingers, ये वाला सही है, इसमें हम सर्कल करेंगे। फिर टोस, टी ओ ई एस, इसमें कर देना है। C O U L D, could, ठीक है, इसमें सर्कल करेंगे। उसके बाद है shake, S H A के ई, सेक, इसमें सर्कल करेंगे। ठीक है, इसी तरह से बना लेना है आपको। उसके बाद है कि write the opposites of the following words. अब यहाँ पे क्या करना है आपको, अपोजिट्स लिखना है, जो नीचे वर्ड्स दिए गए हैं उसका अपोजिट लिखना है आपको। ड्राई का क्या हो जाएगा, ड्राई का हो गया सूखा, ठीक है, तो किस इसका क्या हो जाएगा, अपोजिट वेट, यानी कि गीला। लेस का क्या हो जाएगा, मोर, लेस मीन्स कम, मोर मीन्स ज़्यादा। साइनी का क्या हो जाएगा, डल, ठीक है, और उसके बाद आफ्टर का बिफोर, ठीक है।
ठीक है, इसी तरह से आपको बनाना है, यानी कि शाइनी का हो जाएगा चमकीला, जैसे कि अगर आप इसका मीनिंग देखेंगे तो चमकीला हो जाता है जो चमकता है, और डल मीन्स जो नहीं चमकता है। ठीक है, आफ्टर मीन्स बाद और बिफोर मीन्स पहले। तो ये सारा अपोजिट लिखना है, इसी तरह से बनाएंगे इसे। उसके बाद है write the things you need to take a bath using the pictures, picture clues. अब यहाँ पे देखिए, जब आप बात करने जाते हैं, ठीक है, तो आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, यहाँ पे क्लू दिया गया है, इसे आपको फिल करना है। जैसे कि यहाँ पे है बकेट है, तो इसे फिल कर देंगे B U C K E T. ठीक है, उसके बाद टॉवेल का T O W E L, shop का एस ओ ए पी। ठीक है, तो ये सारी चीज़ों का ज़रूरत पड़ता है। उसके बाद है label the different parts of your body using the words in the box. अब यहाँ पे लेबल करना है, जो बॉक्स में दिया गया है ना, इसका यूज़ करके आपको लेबल करना है बॉडी पार्ट्स को। यहाँ पे पिक्चर भी दिया गया है। ठीक है, अब पिक्चर में आपको बताना है कि क्या है, ये क्या है, इसे क्या कहेंगे, हेड। ठीक है, इसके बाद इसे कहेंगे नोज़, इसे कहेंगे माउथ, इसे कहेंगे नेक, इसे कहेंगे चेस्ट, इसे कहेंगे टमी, इसे कहेंगे आर्म, ठीक है, इसे कहेंगे हैंड, और इसे कहेंगे फिंगर्स, इसे कहेंगे लेग, इसे कहेंगे फुट, और इसे कहेंगे जो, अ, पैर की जो उंगली होती है उसे कहेंगे टोस। ठीक है, तो बस इसी तरह से इसे आपको लेबल करना है। ठीक है, और बॉडी पार्ट्स आपको इस तरह से याद भी करना है। तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो चुका है। तो आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.